आजकल जब बजार से हम लोग वेजेटेबल्स लेके आते हैं तो कहीं न कहीं मन में ये डर जरूर होता है कहीं ऐसा तो नहीं ये वेजेटेबल्स और फूट्स भी संक्रमें थे किसी ऐसे व्यक्ति ने इसे छुआ है जिसे शायद कोरोना हो सकता है तो how do we take care of this? बहुत सारी लोगों को मैंने देखा है वो साबूर पानी से दो रहे हैं ऐसा बिलकुल नहीं करना है तो क्या करना है? वेजेटेबल्स और फूट्स की जो स्केन होती है वो पोरस होती है और अगर आप इसे साबून के पानी से दोते हैं तो नाचुली वो इसके अंदर तक जा सकती है तो क्या करना चाहिए? पहली बात तो ये समझ लीजिए केवल गुंगुने पानी से दोने से आप 90 से 95 यानि कि from 90 to 95 percent of whatever residues there are on these fruits जो भी इसके उपर है चाहे वो पेस्टिसाइड हो, इंसेक्टिसाइड हो, कोई बिक्टीरिया हो आप उसे वाश ओफ कर सकते हैं और तुभी डबल इस्योर एक बोखोटी सी टिप आप फॉलो कीजिए मेरे पास है यहाँ पर बेकिंग सोडा यानि कि मीठा सोडा, खाने वाला सोडा जो होता है एक बोल में पानी भरिये और ये मीठा सोडा, एक टी स्पून मैं इस बोल में मिला दे रही हूँ इसको अच्छे से मिक्स कर दीजे और अब इस पानी में आप अपने फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को सोग कर दीजे बस दस मिनट के लिए आप इसे सोग करके रख दीजे फिर से एक बार क्लीन वाटर से वाश कर लीजे जितने भी रेजिड्यूस इसके उपर लगे हुए होंगे वो अच्छे से क्लीन हो जाएंगे वाश अपनी वेजिटेबल्स और फूट के ऊपर से इंसेक्टिसाइड्स पैस्टिसाइड्स केमिकल्स और वाइरस को भी हटाने का